नमस्कार, एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है। दोस्तों आज के इस वीडियो में हम uptet 2021 के लिए हिंदी के टॉप 25 प्रश्न लेकर आए हैं। दोस्तों ये सभी प्रश्न काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट हैं, आप लोग इसे ध्यान से देखिए क्योंकि इसी तरह के प्रश्न आपको एग्जाम में ज़रूर देखने को मिलेगा। तो ठीक है, आप लोग इसको ध्यान से देखिए। और पहला प्रश्न आपके सामने दिया गया है, आप लोग जो है कमेंट में जो है आंसर भी बताते चलिए कि आपके अनुसार क्या सही है। ठीक है, पहला प्रश्न है, घ का उच्चारण स्थान कौन सा है, आपको बताना है। मूर्धा, कंठ, तालु, दंत। देखिए तो इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों, क्या होगा आप लोग बताइए। इसका हो जाएगा कंठ। क्या होगा? कंठ इसका राइट आंसर हो जाएगा। कंठ के अंतर्गत दोस्तों क्या आता है? क, ख, ग, घ, अंगा, ये सभी वर्ण जो है कंठ के अंतर्गत आते हैं, इसलिए जो है घ भी जो है, घ का उच्चारण स्थान भी आपका क्या हो जाएगा? कंठ हो जाएगा। ठीक है, तो चलिए अब अगला प्रश्न देखते हैं। छ वर्ण किसके योग से बना है, आपको ये बताना है। छ वर्ण किसके योग से बना है? का प्लस श या का प्लस श, का प्लस छ, का प्लस सा। तो राइट आंसर आपका क्या हो जाएगा? ए ऑप्शन, का प्लस सा। ठीक है, देखिए दोस्तों इसमें हलंत वाला का जो है यही रहेगा इसमें सही। तो ये प्रश्न पूछा गया था एग्जाम में, तो सभी प्रश्न लगभग पूछे ही गए हैं, आप लोग इसे ध्यान से देखिए। लेखक शब्द के अंत में कौन सा प्रत्यय लगा हुआ है? इसमें आप देखेंगे प्रत्यय, आपको पता है प्रत्यय जो शब्दों के अंत में लगते हैं दोस्तों, उपसर्ग जो होते हैं वो शब्दों के पहले जुड़ते हैं। तो इसमें आप लेखक में प्रत्यय क्या है आप बताइए, का होगा, इक होगा, अक, आक होगा या अक होगा? तो इसमें राइट आंसर आपका हो जाएगा चौथा विकल्प, अक। लेखक में अक प्रत्यय जुड़ा हुआ है। देखिए सभी प्रश्न इंपॉर्टेंट है, मोस्ट इंपॉर्टेंट है, इसी तरह के प्रश्न आपको एग्जाम में देखने को मिलेगा। आप लोग कमेंट भी करते जाइए। उच्चारण शब्द में उपसर्ग है, उच्चारण में क्या उपसर्ग होगा? उत धन चारण, मतलब उच्चारण, उच्चारण में जो है उत उपसर्ग लगा हुआ है। सी ऑप्शन आपका इसमें राइट हो जाएगा। ठीक है, चलिए नेक्स्ट अब देखेंगे कवि का स्त्रीलिंग क्या होगा, आप सबको बताना है कवि का स्त्रीलिंग। देखिए कवि का स्त्रीलिंग क्या होता है? कवित्री होगा या कवियित्री होगा या कवियित्री होगा या कवयित्री होगा। तो राइट आंसर क्या हो जाएगा? कवयित्री हो जाएगा। सी ऑप्शन आपका इसमें राइट हो जाएगा, कवयित्री होता है। नेक्स्ट पूछा गया है निर्गुण का संधि विच्छेद क्या होगा? निर्गुण, निर्गुण निहधन गुण क्या होता है? निहधन गुण।
निर्गुण ये विसर्ग संधि का उदाहरण है। निर्गुण में जो है विसर्ग संधि है और इसका संधि विच्छेद क्या होगा? निह धन गुण। सी ऑप्शन आपका इसमें राइट होगा दोस्तों। चलिए नेक्स्ट प्रश्न देखते हैं। जिस समास में प्रथम पद संख्यावाची तथा अंतिम पद संज्ञा हो वह कौन सा समास होगा, आपको यह बताना है। तो आप सभी को पता है, होता है एक होता है द्विगु समास। द्विगु समास में क्या होता है, प्रथम पद जो है वो संख्यावाची होता है और अंतिम पद जो है संज्ञा होता है। तो इस तरह से आपका द्विगु समास इसमें राइट हो जाएगा। ठीक है, चलिए नेक्स्ट अब देखते हैं। धनुर्बाण में किस तरह का समास है? धनुर्बाण, धनुर्बाण का मतलब धनुष और बाण, और शब्द बीच में जिसमें लग जाता है उसमें द्वंद्व समास हो जाता है। ठीक है, तो राइट आंसर आपका क्या हो जाएगा? द्वंद्व समास। क्या होगा? द्वंद्व समास। धनुर्बाण में द्वंद्व समास है। चलिए नेक्स्ट अब देखते हैं, भक्ति का अर्थ नहीं है, आपको बताना है। भक्ति का अर्थ इसमें से क्या नहीं है? सेवा, पूजा, श्रद्धा, कविता। इसमें देखेंगे भक्ति का अर्थ होता है सेवा भी होता है, सेवा करना या पूजा करना भी होता है या श्रद्धा करना भी होता है। क्या नहीं होता है? कविता। कविता जो है भक्ति का अर्थ नहीं है। प्रतिष्ठा, जल, चमक किस शब्द के अनेकार्थी हैं ये आपको बताना है। तो इसमें आप देखेंगे प्रतिष्ठा, जल, चमक ये सब जो है पानी शब्द के अनेकार्थी शब्द हैं। ठीक है, पानी राइट आंसर इसमें हो जाएगा डी ऑप्शन। नैसर्गिक का विलोम है, नैसर्गिक, सात्विक, कल्पिता, कृत्रिम, जटिल। तो नैसर्गिक का विलोम क्या होगा? इसमें आपका जो सही जवाब है वो है कृत्रिम। नैसर्गिक का विलोम कृत्रिम हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट अब देखते हैं मीन का पर्यायवाची क्या होगा। मीन शब्द का शिखी, शापक, शावक, विभावरी, मत्स्य। तो आप सभी को पता है मीन का पर्यायवाची क्या होता है? मत्स्य होता है। इसी तरह के प्रश्न एग्जाम में देखने को मिलेगा। इसी लेवल की तैयारी आप लोग करते जाइए यूपी टेट के लिए। चलिए नेक्स्ट है, भीगी बिल्ली होना का अभिप्राय है। भीगी बिल्ली होना इसका मतलब क्या होता है? भीग जाना या बिल्ली की आवाज निकालना या डर जाना या सर्दी लगना। इसका मतलब होता है भीगी बिल्ली का मतलब होता है डर जाना। तो इसमें आपका क्या हो जाएगा? राइट आंसर आपका हो जाएगा सी ऑप्शन, डर जाना। गधा का तत्सम रूप आपको बताना है। गधा, गदर्भ, गद्रभ, गर्दभ। तो राइट आंसर क्या होगा इसमें? राइट आंसर आपका हो जाएगा गर्दभ। डी ऑप्शन आपका इसमें राइट होगा, गर्दभ होता है गधा का तत्सम रूप। नेक्स्ट है हस्त का तद्भव क्या होगा आपको बताना है। हस्त, हस्त का मतलब हाथ, और हाथ यही आपका जो है तद्भव शब्द हो जाएगा। किस शब्द की वर्तनी शुद्ध है आपको ये बताना है। देखिए क्या है इसमें, अर्धान, व्यवहारिक, मिष्ठान्न, अत्यधिक। तो इसमें आप देखेंगे तीनों ए बी सी तीनों गलत है, डी ऑप्शन आपका इसमें राइट है। अत्यधिक ये शुद्ध शब्द लिखा गया है, बाकी तीनों अशुद्ध हैं। जो पूजा के योग्य हो उसे क्या कहा जाता है? क्या कहा जाता है? पूजनीय, पूज्य, पूजनीय, पूजनीय। ए ऑप्शन आपका देखिए इसमें सही है, पूजनीय होता है। पूजा, जो पूजा के योग्य हो वह पूजनीय होता है। चलिए नेक्स्ट प्रश्न अब देखते हैं। शांत रस का अस्थाई भाव है। शांत रस का अस्थाई भाव क्या है? तो देखिए वैराग्य, क्षमा, दया, निर्वेद। आप सभी को पता है शांत रस का अस्थाई भाव निर्वेद होता है। आप लोग कमेंट करिए, कमेंट करके बताइए आपको ये वीडियो कैसा लग रहा है और इसमें जो प्रश्न लिए गए हैं, सिलेक्टिव प्रश्न लिए गए हैं, आप लोग इसे कमेंट करके बताइए क्या प्रश्न ठीक चुने गए हैं या नहीं। रौद्र रस का अस्थाई भाव क्या है? रौद्र रस, इसमें आप देखेंगे क्रोध, विस्मय, शोक, भय। तो इसका जो राइट आंसर है दोस्तों, रौद्र रस का अस्थाई भाव क्या होता है? क्रोध होता है। ए ऑप्शन आपका इसमें राइट है। कुल कानन कुंडल मोर पखा उर्पे वनमाल विराजती है, प्रस्तुत पंक्तियों में कौन सा अलंकार है आपको बताना है। तो देखिए दोस्तों, इसमें देखिए कुल कानन कुंडल का वर्ण की बार बार आवृत्ति हो रही है और आपको पता है जब किसी वर्ण की बार बार आवृत्ति होती है तो वहां पर अनुप्रास अलंकार होता है। कौन सा अलंकार होता है? अनुप्रास अलंकार। और यमक अलंकार में एक ही शब्द की बार बार आवृत्ति होती है और उसके अर्थ अलग अलग होते हैं। श्लेष में क्या होता है? अर्थ जो है इसमें चिपका रहता है, इसमें एक ही अर्थ एक ही बार प्रयोग कर, किया जाता है लेकिन उसके कई अर्थ होते हैं। चलिए नेक्स्ट है, राम लखन सीता सहित हृदय बसहु सुरभूप, प्रस्तुत पंक्तियों में आ, कौन सा छंद है ये आपको बताना है। तो इसमें आप देखिए कौन सा छंद है, सोरठा, चौपाई, दोहा, बरवै, आप सभी को पता है दोहा है। ये कौन सा छंद है? दोहा छंद है। नेक्स्ट है, वह थोड़ा बीमार है, इस वाक्य में थोड़ा शब्द क्या है दोस्तों? थोड़ा, थोड़ा ये जो है परिमाणवाचक क्रिया विशेषण है। थोड़ा क्या है ये? परिमाणवाचक क्रिया विशेषण है। नेक्स्ट है, किस तिथि को हिंदी को राजभाषा बनाने का निर्णय लिया गया? तो सही जवाब क्या होगा? 15 अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस, छब्बीस जनवरी उन्नीस सौ पचास, चौदह सितंबर उन्नीस सौ अड़तालीस या चौदह सितंबर उन्नीस सौ पचास। तो इसका जो सही जवाब है, राइट आंसर है, वो है चौदह सितंबर उन्नीस सौ अड़तालीस। सी ऑप्शन सही है। चिंतामणि, चिंतामणि किसका निबंध संग्रह है आपको ये बताना है। बालमुकुंद का, हजारी प्रसाद द्विवेदी जी का, या रामचंद्र शुक्ल जी का, या श्याम सुंदर दास जी का। तो इसमें आप देखेंगे चिंतामणि ये निबंध लिखा है, किसने लिखा है? रामचंद्र शुक्ल जी ने। सी ऑप्शन आपका इसमें राइट है। चलिए लास्ट प्रश्न देखेंगे, संज्ञा के स्थान पर प्रयुक्त होने वाले शब्द को क्या कहते हैं? तो दोस्तों इसमें आप देखिए सर्वनाम, विशेषण, क्रिया, अव्यय। तो आप लोग कमेंट करके बताइए इसमें क्या होगा। तो इसमें राइट आंसर है दोस्तों, संज्ञा के स्थान पर प्रयुक्त होने वाले शब्द को हम सर्वनाम के नाम से जानते हैं। तो इस तरह से आपका 25 प्रश्न इसमें कंप्लीट हो गया दोस्तों। ये सभी प्रश्न एग्जाम में इसी तरह के प्रश्न आपको देखने को मिलेगा। और पिछले एग्जाम में जो भी पूर्व में एग्जाम हुए हैं, कुछ प्रश्न इसमें जो जो है पूछे गए हैं उन्हें यहाँ पे सेलेक्ट किया गया था और इसी तरह के प्रश्न आपको एग्जाम में देखने को मिलेगा। कमेंट करके बताइए वीडियो आपको कैसा लगा और इसी तरह के और वीडियो अगर आप चाहते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और कमेंट में लिखकर ज़रूर बताइए। वीडियो देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।